इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे कि कैसे आप अपने YouTube चैनल का जो वीडियोस अपलोड करते हो, वीडियो को पोस्ट करते हो, वीडियोस में कैसे आप ब्रांडिंग Watermark को लगा सकते हो। यहाँ पे अगर ब्रांडिंग Watermark के बारे में कहा जाए तो ब्रांडिंग Watermark बेसिकली ऐसा होता है कि जब कोई यूट्यूबर अपने वीडियोस को अपलोड करते हैं और अगर उन्होंने अपने वीडियोज़ में ब्रांडिंग Watermark को लगाया है और मान लीजिए आप किसी का वीडियो को देख रहे हैं, फ़ोन को लैंडस्केप व्यू में अगर आप वीडियोज़ को देख रहे हैं तो आपको राइट साइड में नीचे एक लोगो की तरफ देखने को मिल जाता है, जिसे ब्रांडिंग Watermark कहते हैं। और अगर यहाँ पे एग्जांपल के तौर पर बताया जाए तो आप साइड में यहाँ पे देख सकते हैं, हम यहाँ पे आपको दिखाने की कोशिश करेंगे कि ये जो आप देख रहे हैं इसे ब्रांडिंग Watermark कहते हैं। वीडियोस की फुल स्क्रीन में जब करते हैं और नीचे राइट साइड में आपको ब्रांडिंग Watermark दिखते हैं। तो इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे कि कैसे आप अपने YouTube चैनल के वीडियोज़ के लिए ब्रांडिंग Watermark को क्रिएट कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको पिक्सल लैब का जो एप्लीकेशन होता है, पिक्सल लैब का एप्लीकेशन होता है, इसे आपको इंस्टॉल कर लेना है। इसे इंस्टॉल करने के बाद आपको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको जो परमिशन मांगता है परमिशन को दे देना है। अगर आप पहली बार इसे ओपन करेंगे तो आपको ये साइज़ में नहीं मिलेगा, तो आपको किसी और साइज़ में मिलेगा। तो आपको पहले जो टेक्स्ट आता है टेक्स्ट को डिलीट कर लेना है। टेक्स्ट को डिलीट करने के बाद आपको टॉप राइट कॉर्नर में थ्री डॉट मिल जाते हैं, तो आपको यहाँ पे थ्री डॉट के ऊपर क्लिक कर लेना है। थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे इमेज साइज का एक ऑप्शन मिल जाता है, तो आपको इमेज साइज के ऊपर क्लिक कर लेना है। इमेज साइज के ऊपर क्लिक करने के बाद आपके सामने ऐसे कास्टम लिखा हुआ एक आ जाएगा, उसके साइड में एरो होगा, आपको एरो के ऊपर क्लिक कर लेना है। एरो के ऊपर क्लिक करने के बाद आपके सामने ऐसे बहुत सारे ऑप्शन आ जाते हैं, जहाँ पे आपको स्क्वायर का जो ऑप्शन है स्क्वायर को चूज़ कर लेना है। यहाँ पे अगर आप चाहे तो प्रोफाइल पिक्चर या फिर स्क्वायर, इन दोनों में किसी को भी चूज़ कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे स्क्वायर को चूज़ कर लेंगे, तो स्क्वायर पे चूज़ कर लेते हैं। फिर आपको नीचे ओके का ऑप्शन मिल जाएगा, ओके के ऊपर क्लिक कर लेना है। आप देख सकते हैं ये स्क्वायर का शेप का एक आ गया है। फिर आपको यहाँ पे क्या कर लेना है, यहाँ पे आपको नीचे पांच ऑप्शन दिख जाते हैं, जहाँ पे आपको चौथा ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे सेकंड ऑप्शन में ट्रांसपेरेंट का एक ऑप्शन दिख जाता है, आप देख सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे ट्रांसपेरेंट के ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। यहाँ पे क्या होता है कि जब आप ट्रांसपेरेंट के ऊपर क्लिक कर लेते हैं तो अब जो आपने साइज चूज़ किया है इसका जो बैकग्राउंड है ये ट्रांसपेरेंट हो जाता है। तो ये हमारा ट्रांसपेरेंट हो गया है। फिर आपको क्या कर लेना है, अपने हिसाब से आप जो भी ब्रांडिंग Watermark लगाना चाहते हैं वो आपको यहाँ पे लिख देना है, या फिर आप अगर कोई फ़ोटो को लगाना चाहते हैं तो फ़ोटो को यहाँ पे इंपोर्ट कर लेना है। यहाँ पे हम दोनों को ही करके आपको दिखाएंगे। पहले कोई टेक्स्ट को करके दिखा देते हैं। टेक्स्ट को करने के लिए पहले जो काम है आप समझ लीजिए, यहाँ पे आपका जो बैकग्राउंड है ये अभी ट्रांसपेरेंट हो चुका है। अब आपको क्या कर लेना है, यहाँ पे ए लिखा हुआ आपको नीचे दिख जाएगा, आप देख सकते हैं ये यहाँ पे ए के ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। ए के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पे टेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर लेना है। फिर आपको यहाँ पे ऐसे आ जाएगा, फिर इसके ऊपर डबल क्लिक कर लेना है, फिर इसे क्लियर कर लेना है। फिर आपको अपने हिसाब से जो भी आप अपने वीडियोस के नीचे ब्रांडिंग Watermark के तौर पे जो भी आप लिखा हुआ दिखाना चाहते हैं वो आपको यहाँ पे टाइप कर देना है। यहाँ पे फिलहाल के तौर पर हम सान लिख देते हैं, फिर ओके के ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। तो यहाँ पे आपको अपने हिसाब से जो भी आप लिखना चाहते हैं वो आपको लिख देना है। फिर यहाँ पे आपको कोई कलर चूज़ कर लेना है अपने हिसाब से। हम यहाँ पे ब्लैक को चूज़ कर लेते हैं, आप देख सकते हैं ये हो गया है। फिर आपको इसे अपने हिसाब से साइज़ के आप जैसा साइज़ चाहते हैं ऐसा कर लेना है। ये कोई ज़रूरी नहीं है कि आप यहाँ पे साइज़ बड़ा या फिर छोटा करें, क्योंकि जब आप ब्रांडिंग Watermark को लगाने जाएंगे अपने चैनल में तब वहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है, आप चाहे तो वहाँ पे क्रॉप कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम ऐसे ही साइज़ को रहने देते हैं। फिर आप देख सकते हैं ये ऐसे हो गया है। फिर आपको और कुछ नहीं करना है, जो भी आप, आप अगर चाहे तो यहाँ पे कुछ और भी लिख सकते हैं, जैसे आपका चैनल का नेम भी आप लिख सकते हैं। तो ये जो काम है ये यहाँ पे हो गया है। फिर आपको यहाँ पे थ्री डॉट के ऊपर क्लिक कर लेना है। थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे एक्सपोर्ट इमेज के ऊपर क्लिक कर लेना है। एक्सपोर्ट इमेज के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको कस्टम लिखा हुआ मिल जाता है। कस्टम के ऊपर क्लिक करके इसे अल्ट्रा करके सेव टू गैलरी के ऊपर क्लिक कर लेना है। आपका जो ब्रांडिंग Watermark है ये जो है ये आपका जो गैलरी है वहाँ पे अभी सेव हो चुका है। अब यहाँ पे बात करते हैं कि कैसे आप कोई फ़ोटो को अपने ब्रांडिंग Watermark के तौर पे लगा सकते हैं। तो उसके लिए आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने न्यूज़ की स्क्रीन ओपन कर लिया है। तो सेम ही प्रोसेस है, आपको क्या कर लेना है, इस जो टेक्स्ट है इसे टेक्स्ट को पहले हटा देना है। फिर थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करके यहाँ पे इमेज साइज चूज़ कर लेना है, कस्टम, यहाँ पे कस्टम के ऊपर क्लिक करके स्क्वायर को सिलेक्ट कर लेना है, फिर ओके कर लेना है। फिर यहाँ पे चौथे ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ पे ट्रांसपेरेंट कर लेना है। फिर आपको क्या कर लेना है, यहाँ पे जो तीसरा ऑप्शन है यहाँ पे आपको क्लिक करके यहाँ पे इंपोर्ट के ऊपर क्लिक कर लेना है। इंपोर्ट के ऊपर क्लिक करने के बाद आपका जो गैलरी है वो यहाँ पे ओपन होके आ जाएगा, या फिर आपका जो फाइल मैनेजर है वो यहाँ पे ओपन होके आ जाएगा। फिर यहाँ पे अपने हिसाब से जिस फोटो को आप लगाना चाहते हैं अपने ब्रांडिंग Watermark के तौर पे उसे आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे हम एक फ़ोटो को चूज़ कर लेते हैं। वो चूज़ करने के बाद यहाँ पे टी ओके का ऑप्शन आ जाएगा नीचे, तो ओके के ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। ओके के ऊपर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे क्रॉप करने का एक ऑप्शन मिल जाता है, आप अपने हिसाब से इसे क्रॉप कर सकते हैं। तो हम इसे ऐसे ही रहने देते हैं। फिर यहाँ पे और नीचे टिक का ऑप्शन आ जाएगा, टिक के ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। टिक के ऊपर क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं ये हमारा जो फोटो है ये यहाँ पे आ चुका है। और हम चाहते हैं कि जो, जो आप यहाँ पे येलो कलर का बैकग्राउंड देख रहे हैं, येलो कलर को हम यहाँ पे नहीं चाहते। तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे एक ऑप्शन रहता है, अगर आप कोई फ़ोटो को ऐसे उसका जो कलर है उसे आप इरेज करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको क्या कर लेना है, ये आप यहाँ पे स्वाइप करके यहाँ पे एकदम लास्ट के साइड में आपको आ जाना है। फिर यहाँ पे इरेज कलर का एक ऑप्शन मिल जाता है, तो इरेज कलर के ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। इरेज कलर के ऊपर क्लिक करने के बाद हम यहाँ पे बता रहे हैं आपको, बस एक आइडिया देने की कोशिश कर रहे हैं ताकि आप अपने हिसाब से एक बना पाए। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हम इरेज कलर कर देंगे। फिर यहाँ पे ड्रॉप का एक ऑप्शन आ जाए, ड्रॉप के ऊपर हम क्लिक कर देंगे। फिर यहाँ पे बोला जाएगा कि किस कलर को हम इरेज करना चाहते हैं, तो हम इसे ऐसे कहीं पे भी ले जा सकते हैं, जिस कलर को हम इरेज करना चाहेंगे वहाँ पे हमें ले जाना पड़ेगा। तो हम यहाँ पे येलो को सिलेक्ट कर लेंगे, फिर यहाँ पे टिक का ऑप्शन आ जाएगा, टिक के ऊपर क्लिक कर लेना है। आप देख सकते हैं यहाँ पे जो येलो कलर है वो यहाँ पे अभी हट चुका है और हमारा जो चैनल का लोगो है आपको पता ही है, हमारा जो हमारा जो चैनल का लोगो है वो यहाँ पे आ गया है। तो आप देख सकते हैं इसका जो बैकग्राउंड है ये अभी ट्रांसपेरेंट है और ये यहाँ पे क्रिएट हो चुका है। यहाँ पे हम आपको एक बात बात बताना चाहेंगे कि अगर आप कोई ऐसे फ़ोटोज़ को लगाते हैं अपने ब्रांडिंग Watermark के तौर पर जिसका बैकग्राउंड का कलर है, उसके कंपैरिजन में अगर आप कोई ऐसा फ़ोटोज़ को लगाए जिसका कोई बैकग्राउंड नहीं है, मतलब बैकग्राउंड ट्रांसपेरेंट है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये हम आपको रिकमेंड करेंगे कि आप ऐसा एक ब्रांडिंग Watermark लगाए जिसका बैकग्राउंड ट्रांसपेरेंट है। ये कैसे क्या होता है, अपने एक्सपीरियंस से हम बता रहे हैं कि अगर आप ऐसे लगाते हैं जिसका बैकग्राउंड ट्रांसपेरेंट है तो वो देखने में काफ़ी अच्छा लगता है। इसीलिए आप एक बार ट्राई करके देख सकते हैं, ये काफ़ी अच्छा लगता है देखने को। जो ब्रांडिंग Watermark है वो अभी यहाँ पे एक्सपोर्ट करने के लिए रेडी हो चुका है। तब आपको क्या कर लेना है, अपने हिसाब से इसे क्रिएट करके यहाँ पे थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करके एक्सपोर्ट इमेज के ऊपर क्लिक करके यहाँ पे कस्टम के ऊपर क्लिक करके यहाँ पे अल्ट्रा सिलेक्ट करके आपको सेव टू गैलरी के ऊपर क्लिक कर लेना है। सेव टू गैलरी के ऊपर क्लिक करने के बाद आपका जो ब्रांडिंग Watermark है वो अपने गैलरी में सेव हो जाएगा। और हमने चैनल में ऑलरेडी एक वीडियो बना के रखा है जहाँ पे हमने दिखाया है कि कैसे आप अपने चैनल में ब्रांडिंग Watermark, कवर फोटो और जो लोगो है वो कैसे लगा सकते हैं। तो ऐसे ही आपको अपना जो ब्रांडिंग Watermark है उसे लगा लेना है। तो इस वीडियो में हमने आपको दिखाया कि कैसे आप अपने YouTube चैनल का जो वीडियोस होता है उसका जो ब्रांडिंग Watermark होता है, ब्रांडिंग Watermark को कैसे आप क्रिएट कर सकते हैं। तो ये थी आज की वीडियो, मिलते हैं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।